आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके से शाही टुकड़ा, वो भी एक अनोखी स्टफिंग और रबड़ी के साथ। ये रेसिपी आपने न पहले कभी देखी होगी न कभी खाई होगी, पर गारंटी है एक बार देखेंगे तो बनाकर खाने का ज़रूर मन करेगा और हर बार बनाकर खाएंगे। तो सबसे पहले हम रबड़ी बनाएंगे, तो उसके लिए हम लेंगे दो ग्लास दूध। दूध को हमें अच्छे से गर्म करना है। जब दूध में एक दो अच्छे उबाल आ जाएं तब हम उसमें ऐड करेंगे एक कटोरी शक्कर और उसके साथ ऐड करेंगे एक pinch yellow food colour. अगर आपके पास केसर है तो दो तीन स्ट्रिंग केसर की यूज़ करें, नहीं तो आप yellow food colour use कर सकते हैं। साथ में ऐड कर दें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। स्लो फ्लेम पर ही पकाएं और इस तरह से साइड से मलाई जमती जाए तो उसे इस तरह से स्क्रैप करके निकालते जाएं। इसी से ही रबड़ी अच्छी बनती है। जब दूध की क्वांटिटी आधी हो जाए तब तक पकाएं और फिर गैस बंद कर दें और फिर इस रबड़ी को ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडे होने के बाद भी ये थोड़ी गाढ़ी बन जाती है। वैसे तो रबड़ी को और गाढ़ा किया जाता है, पर इस रेसिपी में हमें रबड़ी को थोड़ा पतला ही रखना है, जैसे शाही टुकड़ा इसे अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके, इसलिए इसे थोड़ा पतला ही रखना है। अब आठ ब्रेड स्लाइस लें और उसके साइड्स को काट लें। इस तरह से सभी ब्रेड के साइड्स काट लें। अब हर ब्रेड को दो हिस्सों में काटना है, मतलब इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में काट लें। सभी ब्रेड को काट कर साइड में रख दें और अब हम बनाएंगे शाही टुकड़ा की स्टफिंग। स्टफिंग के लिए हमें चाहिए khoya डेढ़ सौ ग्राम, यानी कि फीका मावा, और उसके साथ चाहिए काजू और बादाम दरदरा पीसे हुए। हमें मावे की ही स्टफिंग बनानी है, तो कढ़ाई में आधा चम्मच घी लें, उसे लो फ्लेम पर गरम करें और उसमें ऐड करें मावा। दो से तीन मिनट तक मावे को लो फ्लेम पर पकाएं। दो से तीन मिनट के बाद मावा पिघलने लगेगा, तो जैसे ही मावा पिघलने लगे तब हम उसमें ऐड करेंगे शक्कर। क्योंकि हमने यहाँ फीका मावा लिया है तो इसके लिए हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो डेढ़ चम्मच पिसी हुई शक्कर ऐड करें और उसके साथ ऐड करें ड्राई फ्रूट्स। अब ड्राई फ्रूट्स और पिसी हुई शक्कर को मावे में अच्छी तरह से मिक्स कर दें। बस लास्ट में एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर मिक्स करके गैस बंद कर दें। हमारी स्टफिंग तैयार है। अब इस स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख दें। जैसे ही ये स्टफिंग ठंडी हो जाए हम इसे ब्रेड में स्टफ़ करेंगे। अब जो ब्रेड हमने काट के रखी थी उसके दो pieces लें और उस पर थोड़ा-थोड़ा ठंडा दूध लगाते जाएं।
अब एक ब्रेड के सेंटर में एक चम्मच स्टफिंग रखें। स्टफिंग को ब्रेड के तीनों तरफ अच्छे से फैला लें और फिर दूसरी ब्रेड से उसे कवर कर दें। तो जब आप दूध की कोटिंग कर रहे थे ब्रेड पर तो उसे अच्छे से दूध से कोट करें, जैसे कि एजेस अच्छे से सील हो जाए। स्टफिंग भरने के बाद अगर ब्रेड कहीं से खुल जाए तो थोड़ा दूध लगाकर उसे प्रेस कर दें। तो इस तरह से सभी ब्रेड में स्टफिंग भर दें। अब तेल को मीडियम फ्लेम पर गरम करें और स्टफिंग वाली ब्रेड को उसे फ्राई करते जाएं। क्योंकि ब्रेड जल्दी फ्राई हो जाती है तो उसे लगभग पाँच से छः सेकंड के अंदर ही फ्लिप करते रहें और गोल्डन होने तक इसे फ्राई करें। लगभग एक से डेढ़ मिनट में ये फ्राई हो जाती हैं। तो इस तरह से सभी ब्रेड को फ्राई करके निकाल लें। तो सब ब्रेड फ्राई हो गई है। अब हमें लेना है आधा ग्लास ठंडा दूध और उसमें मिक्स करनी है थोड़ी पिसी हुई चीनी। चीनी को दूध में अच्छे से मिक्स कर दें और हर एक फ्राई की हुई ब्रेड को उसमें डिप करें। जैसे चाशनी वाली शाही टुकड़ा में हम ब्रेड को चाशनी में डिप करते हैं, पर इस रेसिपी में हम ब्रेड को दूध में डिप करेंगे। न चाशनी बनाने का झंझट, न ज़्यादा मेहनत। अब करते हैं प्लेटिंग। तो सब ब्रेड को एक प्लेट में डालें और उसके ऊपर डालते जाएं ठंडी ठंडी रबड़ी। इस तरह से पूरी रबड़ी को ब्रेड के ऊपर डालते जाएं और ऊपर से डाल दें थोड़े कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तैयार है मावे की स्टफिंग के साथ बना हुआ शाही टुकड़ा रबड़ी के साथ। दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दें और फिर मज़े से खाएं। ये शाही टुकड़ा रसमलाई से भी ज़्यादा टेस्टी बनता है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। और ये रेसिपी आपको किसी हलवाई के पास भी नहीं मिलेगी, तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल Spice Up Flavours को सब्सक्राइब करें।